दोस्तों, आज हम लोग Toru Dutt की एक बेहद ही फेमस पोयम Baugmaree को पढ़ेंगे। Baugmaree दोस्तों एक बांग्ला वर्ड है जिसका मतलब होता है ब्यूटीफुल गार्डन। Toru Dutt का पूरा नाम था तरुलता दत्त। Toru Dutt ने Baugmaree को अपने एक बेहद ही famous work Ancient Ballads and Legends of Hindustan में लिखा था, जिसे 1882 में पब्लिश करवाया गया था। दोस्तों, Toru Dutt की मृत्यु काफ़ी कम उम्र में ही हो गई थी। दोस्तों, इनकी मृत्यु 21 साल की उम्र में हुई थी ट्यूबरक्लोसिस के कारण, और इन्हें इंग्लिश पोएट जॉन कीट्स से भी कंपैरिजन किया जाने लगा था, क्योंकि जॉन कीट्स की भी मृत्यु काफ़ी जल्दी हो गई थी और उनकी भी मृत्यु ट्यूबरक्लोसिस के कारण हुई थी। चलिए अब हम लोग आते हैं Baugmaree पोएम पे। तो Baugmaree एक सोनेट है। दोस्तों, दत्त फैमिली का एक गार्डन होता है Baugmaree। तो यहाँ इस पोएम में Toru Dutt Baugmaree की ब्यूटी को दिखाती है। तो चलिए अब बिना समय गवाए हम लोग Baugmaree पोएम को लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं और अच्छे से समझते हैं। A sea of foliage girds our garden round, but not a sea of dull and varied green. दोस्तों, फॉलेज का मतलब होता है पत्ता, गर्ड्स का मतलब होता है बांधना। पोएट कहते हैं कि इनका जो गार्डन है वो हरे रंग के पत्तों से घिरा हुआ है। ऐसा लग रहा है कि मानो ये हरे रंग के पत्ते ये गार्डन में एक समुद्र की तरह फैला हुआ है, और ये समुद्र की तरह फैला हुआ ये हरे रंग के पत्ते, ये गार्डन की हरियाली इस गार्डन को फीका पड़ने नहीं देता है। Sharp contrast of all colours here are seen. बस इतना ही नहीं, ये हरा रंग ही नहीं यहाँ पर है, यहाँ पर अनेक रंगों को भी देखा जा सकता है। शार्प कॉन्ट्रास्ट, यहाँ पर हर एक रंगों के डिफरेंसेस को देखा जा सकता है। The light green graceful tamarinds abound, यहाँ पर इमली के लाइट ग्रीन कलर के पत्तों को देखा जा सकता है, इमली के पेड़ों को देखा जा सकता है। Amid the mango clumps of green profound, आम के हरे रंग के पत्तों को देखा जा सकता है, आम के फलों के गुच्छों को देखा जा सकता है। And palm arise like pillars grey between, और इन सभी के बीच में खजूर के, ताड़ के बड़े-बड़े पेड़ों को देखा जा सकता है। ऐसा लग रहा हो कि ये मानो ग्रे रंग का पिलर्स हो। And over the quiet pool the semelus lean, और शांत पड़े हुए गार्डन में जो पूल है उनके ऊपर सेमलस का ट्री मानो ऐसा लग रहा है कि उनके ऊपर झुका हुआ है। दोस्तों, सेमलस एक रेड सिल्क कॉटन का ट्री होता है जिसमें लाल कलर के फूल होते हैं। Red red and startling like a trumpet sound, और ये इनके सेमलस के फूल ऐसा लग रहा है कि मानो चुपके से ही इन फूल पे अपना विजय का पताका लहरा दिया है। अपने फूल के ब्यूटी से मानो ऐसा लग रहा है कि इस फूल को जीत लिया हो और सबको गार्डन में सभी पेड़ पौधों को चौंका दिया हो। तो यहाँ तक हम लोगों ने देखा कि कैसे पोएट कह रहे हैं कि उनके गार्डन में अलग अलग रंगों के फूल, पेड़ पौधे हैं जो कि उनके गार्डन को ब्यूटीफुल बनाता है। चलिए अब देखते हैं आगे पोएट क्या कहते हैं। But nothing can be lovelier than the range of bamboos to the eastward. लेकिन सब चीज़ एक तरफ और इस गार्डन के पूर्व की ओर की जो बैम्बूज है उसको यदि एक तरफ कर दिया जाए तो इस बैम्बू से और मधुर और प्रिय और अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता है। When the moon looks through their gaps, और जब रात में जब चंद्र की रोशनी इन बैम्बूज के बीच से गुजरती है, and the white lotus changes into a cup of silver, और लोटस के फूल पे वो रोशनी पड़ती है तो मानो ऐसा लगता है कि ये लोटस का फूल एक सिल्वर का कप हो। One might swoon drunken with beauty then, और अगर कोई इस दृश्य को देख ले तो इनकी ब्यूटी को देख ले तो इस ब्यूटी को देखकर मानो ऐसा होगा कि वो इस ब्यूटी में धुत हो चुका होगा, वो इस ब्यूटी के अंदर डूब चुका होगा। और gaze and gaze on a primeval Eden in amaze. और दोस्तों यहाँ पर पोएट अपने गार्डन का comparison garden of Eden, garden of heaven, जहाँ पर एडम और ईव रहते थे, उस गार्डन ऑफ ईडन से कंपेयर करते हैं कि उनका गार्डन गार्डन ऑफ ईडन से भी कम नहीं है और इनका गार्डन इतना खूबसूरत है कि अगर कोई इसे देख ले तो यहाँ पर इसके ब्यूटी के अंदर डूब जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर ये पोएम कंप्लीट होता है। हम लोग फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।